बदहाल पाकिस्तान अपनी कंगाली के कगार पर पहुंच गया है। पाकिस्तान में हालात इतने खराब हो चुके हैं कि लोग दाने दाने के लिए मोहताज हो गए हैं। वहीं इसका फायदा वहां के भ्रष्ट सरकारी अधिकारी उठा रहे हैं। दरअसल पाकिस्तान का एक वीडियो सामने आया है जिसमें एक किन्नर को राशन देने के बदले वहां के सरकारी अधिकारी उसे अपने ऑफिस में डांस करवा रहे हैं। यह वीडियो पाकिस्तान के गुजरांवाला का बताया जा रहा है। मामले को लेकर किन्नर ने बताया है कि उसे राशन के बदले नाचने के लिए मजबूर किया गया। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद मामले की जांच के आदेश दिए गए हैं। हालांकि जिस अधिकारी पर यह आरोप लगा है वो इससे इनकार कर रहा है। पाकिस्तान की बदहाल अर्थव्यवस्था के कारण वहां खाने पीने के सामान से लेकर अन्य घरेलू चीजों के दाम आसमान छू रहे हैं। सोना तो पाकिस्तान के लिए मानो सपना बन गया है। पाकिस्तान में इस वक्त सोना 2 लाख रुपए प्रति तोला मिल रहा है, यानी 10 ग्राम सोने के लिए 2 लाख रुपए खर्च करने होंगे। चलिए, तो सोने की बात थी, वहां के लोगों के लिए तो दाल रोटी भी बस के बाहर नजर आ रही है। आपको बता दें कि पाकिस्तान में सरसों का तेल 553 रुपए लीटर, दूध 150 रुपए लीटर, आटा 150 रुपए किलो और चावल 147 रुपए किलो मिल रहा है। वहीं कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत की बात करें तो इसकी कीमत 10,000 रुपए तक पहुंच गई है। पिछले साल के मुकाबले इस साल पाकिस्तान में प्याज 882% महंगा हो गया है, तो वहीं चाय पत्ती 65% महंगी, अंडे 64% और नमक तक 50% महंगा हो चुका है। चिकन की कीमत दुगनी से भी अधिक पहुंच गई है। पाकिस्तान में महंगाई दर लगभग 32% तक पहुंच गई है। पाकिस्तान में अब लोगों के लिए पेट भरना मुश्किल हो रहा है। ऐसे में अफरा तफरी और मारामारी मची हुई है। अब लोग लूट मार और छीना झपटी की स्थिति में पहुंच गए हैं। सेना के अड्डे भी अब सुरक्षित नहीं रह गए हैं। हाल ही में कुछ लोगों ने सेना के हेडक्वार्टर की पोल्ट्री फार्म को लूट लिया। करीब 12 लोग हथियार से लैस होकर आए और कर्मचारियों को बंधक बना लिया। इसके बाद 30 लाख रुपए की 5000 मुर्गियां लूट ले गए। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को अगर कहीं से मदद नहीं मिली तो वो मई 2023 तक दिवालिया हो जाएगा। विदेशी एजेंसियों ने भी मदद के बदले पाकिस्तान से अपनी नीतियों में आवश्यक सुधार करने के लिए कहा है। पाकिस्तान में हालात ये हो गए हैं कि पेमेंट के लिए उसके पास अब विदेशी मुद्रा नहीं है। बंदरगाहों पर विदेशी कंटेनर पड़े हैं, लेकिन उनका पेमेंट करने के लिए उनके पास पैसे नहीं हैं। Bureau report, News World India.